बेसन के बिना पकोड़े देख के यकीन ही नहीं हो रहा है। आज आप लोगों के लिए मैं बनाई हूँ बिना बेसन की पकोड़े की रेसिपी। ये है रमज़ान स्पेशल एक pakora की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी लगता है, बिल्कुल क्रंची और बिल्कुल करारेदार, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोग ज़रूर इसको एक बार ट्राई करना। वीडियो कैसा लगता है कमेंट करना आप लोग बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और आप लोगों को ज़्यादा पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं चार अंडे का दिखा रही हूँ, आप लोग ज़्यादा करना चाहते हैं तो ज़रूर से ज़्यादा इसमें बना सकते हैं। बॉईल किया हुआ चार अंडे को इस तरीके का जो है आप लोगों को कट लगा लेना है। आप लोग जो है इसको ऐसे आधा भी बना सकते हैं या फिर इस तरीके का चार टुकड़ा करके भी कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो है इस सभी अंडे को मैं जो है इस तरीके का ही चार चार टुकड़े कर लेती हूँ। मेरे चैनल पे फ्रेंड्स इसके पहले भी मैंने बहुत सारे रेसिपी दिए हुए हैं, आप लोगों को पसंद आते हैं तो ज़रूर कमेंट पे बताना। अब इसका बैटर तैयार करना है। बैटर तैयार करने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा आधा कप, उसके साथ डाल दूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक। अभी इसी चम्मच से मेज़रमेंट से डालूँगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर, उसी के साथ अभी जो है इसके अंदर डाल देना है आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप लोग अपने तीखा के अनुसार लाल मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद इस पर डालना है सफ़ेद तिल, ये जो है तिल भी आधा चम्मच, और उसके साथ डालूँगी मैं यहाँ पर चिली फ्लेक्स, और साथ ही में डाल देना है धनिया के पत्ते बारीक बारीक टुकड़े में कट किया हुआ। इन सभी चीज़ों को जो है अभी आप लोगों को सूखा इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेना है। थोड़ा थोड़ा कर करके इसमें जो है अभी पानी डाल के एक स्मूथ वाला बैटर तैयार करना है। पानी एक साथ बिल्कुल नहीं डालना है, इसमें पानी थोड़ा थोड़ा करते डालते जाना है और बैटर तैयार करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। इसीलिए पानी जो है थोड़ा थोड़ा करके आप लोगों को इस पर डालते जाना है। तो अच्छी तरह से फेंटते हुए जो है आटे को आप लोगों को बैटर तैयार करना है। तो थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना और देख सकते इस तरीके का जो है आप लोगों को बैटर बना लेना है। अब इस पर डाल देना है गरम तेल। यहाँ पर मैं एक चम्मच तेल डाल देती हूँ और इसको फिर से मिक्स करके मैं पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। और उसके बाद जो है ये अंडे को इस तरीके का अच्छी तरह से डिप करना है और आप लोगों को इसको फ्राई करना है। तो चलिए चलते हैं फ्राई करने की प्रोसेस में। तो यहाँ पर जो है एक कढ़ाई में मैं तेल बहुत ही हाई फ्लेम पे गरम कर लिया है। हाई फ्लेम करने के बाद इसको जो है लो मीडियम कर देना है और एक एक करके सभी पकोड़े को जो है डालते जाना है और तेल का फ्लेम इस वक्त जो है मीडियम लो पे ही आप लोगों को रखना है। चम्मच से अगर आप लोगों को डालने में तकलीफ़ हो तो आप लोग जो है इसको हाथों से भी डाल सकते हैं।
और इसको जो है पकौड़े को मीडियम फ्लेम करते ही फ्राई करना है। इससे जो है पकौड़े बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए जितना भी आ जाए उतना मैं पहले डाल दूँगी और उसको जो है मीडियम लो फ्लेम करते हुए फ्राई करूँगी। जब थोड़ा सा बुलबुला ख़त्म हो जाए तो इसको जो है एक तरफ से पलट देना है। पलट के फिर से मीडियम फ्लेम करके गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई करना है। तो चलिए सबको निकाल लेते हैं। यहाँ पर पकौड़े जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप लोग को ये पकौड़े की रेसिपी कैसा लगा ज़रूर कमेंट पे बताना। अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को, और इस रमज़ान में मुझे दुआ में ज़रूर याद रखना। मिलेंगी इसी तरीके के रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपने अपने घर में बिल्कुल अच्छा रहना और सही रहना।